चलोगा ना चलिए रेडी करते हैं एक बार ट्रभू का नाम लेकर जैश्राम नवस्ते दोस्तों स्वाद आपका एको शानदार वीडियो में दोस्तों यह वीडियो का टाइटल ना तमनिल तो आपने देख लिया होगा इस साल का सबसे तवाकेदार वीडियो होगा मैं यह प बहुत सारे लोग ऑनलाइन अपनी करियर की शुरुवात करना चाते हैं ऑनलाइन पैसे बनाना चाते हैं क्रियेटर बनना चाते हैं तो ऐसे क्रियेटर कितने तरीके हैं पैसे कवाने का लेजिट तरीक है जहां से सच में रियल मनी बनाया जासे एक फुल टाइम करियर बना करूँगा साधे साथ आपको उनमें से कुछ income sources के income भी reveal करूँगा खुलासा करूँगा क्योंकि transparency का दूसरा नाम सतीश के वीडियो 12 कि आप तयार हैं इक को बदाना चूहंगा च्वाबाँधा गर आपको लोक हैं जो अपने US चीजो को रीविल करते हैं इपको मैं जब ऑन लाइन आया ता तो मैं किसी से inspired था इन बात में कई पर बता चुका हूँ अगर आप मेरे पुराने subscriber हैं तो आपको पता ही होगा कि मैंने किसी की income report देखी ओनलाइन फिर मैं उसे inspired वो फिर मैंने blogging शुरू करी और आज मैं यहां पर हूँ तो मुझे 7 साल हो गए है as a full time creator बनके और यहां से पैसे बनाते हुए तो फिलाल इस साल मैंने काम उतना जादा नहीं किया थोड़ा सा travel जादा था थोड़ा सा काम में भी जी था दूसरे चीजों में काफी भी जी था तो इतना मैं इससे focus नहीं कर पाया फिर भी काफी decent income हुई है last year से अगर हम growth देखे तो अच्छी खासी growth है तो चलिए बिना time waste कि हम सीधा चलते हमारे income sources पे पहले मैं आपको income sources बताऊंगा और एक एक करके मैं income reveal भी करूंगा उनमें से कुछ income sources के तो चलिए फटाक से सबसे पहले हम जान लेते हैं कि क्या-क्या income sources है तो सबसे पहले नमबर पर मैं रखूंगा blogging को because blogging से ही मेरी करियर की शुरुआत हुई थी अगर आपको पताऊगा मेरा पहला जो blog था all2andfall2.com था उसके बाद हमने takeyukti.com जो मेरा successful blog था है और यहां से हमने काफी अच्छे पैसे बनाए और recently अभी हमने तादा टाइम.com करके एक news blog बनाया है जो काफी चर्चे में है लोगों के द्वारा काफी पसंद किया गया है और उस blog से पिछले तीन महिने से हम एक लाग रुपे हर महिने income कर रहे हैं तो एक मेरा एक नया source भी क्रियेट हुआ है, income source भी क्रियेट हुआ है और वो पूरा autopilot पे है मैं उस पे उतना काम नहीं करता मतलब मैं सिर्फ रिसर्च कर लेता हूँ थोड़ा एनलेसिस कर लेता हूँ नेक्स जो मेरा income source है वो है Facebook अब हम क्या करते हैं जो भी YouTube पे हम वीडियो अपलोड दरते हैं इसी वीडियो को हम अपलोड दर देते हैं same to same Facebook पे वहाँ पे भी मैं नहीं करता मेरी टीम है जो इस वीडियो को वहाँ पे पोस्ट कर देती है वहाँ पे डाल देती है और उस टाम के बाद उसने डिसकंटीनू कर दिया तो Instagram पे एक की चांस है या तो आप affiliate कर सकते हो या फिर brand deals आपको मिलते है sponsorship मिलते है तो वहाँ से पैसे कमा सकते हो तो वहाँ से भी brand deals कर लेता हूं तो वहाँ से थोड़े बहुत पैसे आ जाते हैं फोर्थ जो हमारा income source है वो ह अगले source पर आते हैं तो इसको हम दो source मानेंगे YouTube का यह जो main channel जो अभी देख रहे है और जो secondary हमने एक्स्टा चैनल बनाया है तो इसको दो source मानेंगे because वहाँ पे मैं कुछ नहीं नया कुछ नहीं बना रहा हूं कभी-कभी exclusive बना देता हूं बाकी क्या करते हैं इसी channel के पैसे बना सकते हैं इस पे वीडियो किया हूँ है dedicated वीडियो देख सकते हैं कि बिना नया वीडियो बनाये कैसे हम उसी वीडियो को री परपस करके हम monetize कर सकते हैं तो यह वीडियो आपको screen पे दिख रहा होगा उसको आप check out कर सकते हैं लिंक इसका description में डाल दूँगा तो अगर आप creator हो तो आपके लिए बहुत कमाल की वीडियो सावित हो सकती है six number का जो income source है ओ है affiliate marketing major source of revenue है हमारा affiliate marketing आपने देखा होगा कई बार हम अपने वीडियो में अलग-अलग products promote करते रहते हैं जैसे hosting promote करते रहते हैं hostinger, bluehost, cloudways इसके लाब बहुत सारे tools है जैसे same rush है same rush को हम promote करते रहते हैं same rush से तो उतनी income नहीं हुई है theme हमने promote किया है कई पार लोग बूचते है कि तादर टाइम पर जो theme तुमने लगा यह कौन से theme है तो उसका हमने affiliate link नीचे description में डाला हुआ है तो वहाँ से भी हमें थोड़ी बहुत income हुई है इस साल इसी साल मैंने theme और promote किय से भी काफी अच्छी कासी income होती है जो हम अभी आपको इसमें दिखाएंगे 7th number पे है brands sponsor on YouTube अभी हमने Instagram के लिए बता है YouTube पे भी हमें brands और sponsor मिलते रहते हैं समय से में पर around महीने के 3-4 मिल जाते हैं तो साल वर में हमारे पास 30-40 brand हो जाते हैं वाला होती है 36 तो 35-40 brand तो आरा income sources है मेरे around 8 है actively और passive है हमारा stock market जो next में इंकम सोसे मारा share market में मैंने पैसे इन्वेस्ट करें around 2019 से मैं इन्वेस्ट कर रहा हूं तो अभी मेरे को हो गए 4 साल तो पो गए आराम से हो 4 साल में काफी अच्छा खासा पैसा ग्रोव हुग है almost एक मेरा portfolio है like एक डिमेट पर बहुत सीखा investing और मैं trading नहीं करता हूं और खुलके में बताना जाता हूं वहां से पैसा बन रहा है हलाकि हम रीडिम तो नहीं करते हैं निकालते तो नहीं है वह हमारे कहीं नहीं हमारा एक wealth create हो रहा है तो उसको भी मैं consider करता हूं as a income source एक और हमारा हो जाता है जो 9th number प upload किया था प्रिंतम नागराले सर के साथ में जिन्होंने सिर्फ एक ब्लॉग पोस्ट से एक ब्लॉग ब्लॉग नहीं कर रहा हूं ब्लॉग पोस्ट मतलब एक आर्टिकल से एक लाख 50,000 डॉलर अन किया तो कैसे रिफररान से रिफरल कॉंसेट से उन्होंने simply उस चीज के ब और वहां से भी मैंने काफी अच्छा decent income किया इस एक साल में तो मैं आप लोगो को दिखाना चाओ तो जो almost किसी job का package होता है पूरे साल का उसके बराबर हमने सिर्फ एक वीडियो से earn किया था तो ये तो हो गए मेरे income sources कुछ around 9 हो गए अगर आप count करोगे अगर आप एक एक क माने भाई वाई से हम तो जी खा रहे हैं तो चली ये तो हो गई income sources की बात अब हम आते हैं आपको हम एक एक करके income reveal करेंगे जिसके लिए आप यहाँ पर वीडियो पर अभी तक बने हो और यहाँ तक बने हो इन 9 income sources के लिए भाई 9,000 likes तो हो जाए 9,000 नहीं 90,000 likes तो हो कि शुरुवात होते हम 17,000,000 का जो मार्क है उसको हम क्रॉस कर ले 17,000,000 हो जाएंगे कि नहीं प्लीज सब्सक्राइब कर दो साल के एंड में जाते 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 गुजारिश तो करी सकते हैं वाई साल वर वैलू दिये हैं है कर दो क्या जाता है अरे मर्दवाक बादा सब्स अब इतना ट्रेफिक नहीं राज इतना पहले आता था हमने टेकिप्ती डॉट कॉम से अराउंड 20,000,000 के करीब तो कमाया रहेगा और 37,000,000 से भी कमाया रहेगा थोड़ा बूद ताजा टाइम पे हम अभी रिसेंटली हमने जो ब्लॉग शुरू गया उसका हम आपको इंक करते हैं आप लास्ट नाइटी डेस का ही दिखता है गूगल साइट किट में तो खुल रहे बहुत समय लेता है खुल गया तो यहाप आप देखोगे 2621 डॉलर का इंकम हुआ है लास्ट नाइटी डेस में मुझे लग रहा है कि लगबग ये कप से कप का दिखा रहा है 27 सित समर को वीडियो शूट हो रही है रात के एक बज़े तो 26 डॉलर इसको नोट कर लिजेगा डिटर साव ठीक है तो हमारा यह जो नया वाला ब्लॉग है तो वहां से अब ब्लॉग जिनको नहीं पता पहली बार अगर आप वीडियो देख रहे हो कई बार लोग इंकम सोर्स द बनाके रखा है तो अगर आपने नहीं देखा तो आप देख लेना और कैसे न्यूस ब्लॉग शुरू करते हैं पूरा आमने बताया वह स्टेप बाई स्टेप तो आप देखके शुरू कर सकते और एक टुटली आपकी मर्जी है मैं किसी भी तरीके से फोस नहीं करना चाता आपको समझ में आए तो करिए नहीं समझ में आरा मत करिए जो समझ में वहीं चीज करिए बाई मेरा जो काम है बस में आपके सामने डेटा रखना चाहता हूँ आपके सामने इंसाइट देना चाहता हूँ अब आपके ऊपर है कि आप उस चीज को कैसे लेते हो तो चलो पहल हैं यहां पर लिखते जाते हैं 2600 कितना डॉलर था भई 21 डॉलर ठीक है यहां पर कैल्कुलेटर हम खोल लेते हैं और लिख देते हैं 2621 ठीक है चलो अब जो सेकंड हमारा है वह है अब पर फेस्बूक अब पर पर फेस्बूक पर फेस्बूक पर गिसेंस जाता लो तो में तो मिरत जाते हैं कितना पैसा बना है वह». अप लोग नॉलेज लेना हो तो हमए और लेडी इसे जो के ऋपर वीदूस बना आगा रखें तो रिलेटेड वीडियो के लिंक में नीचे डिस्क्रिप्चन में डाल दूगा Facebook का creative studio पे जाते हैं यहाँ पर हम देखते हैं कि कितना पैसा बना है अब के सो यहाँ पर हम जाते हैं इन स्ट्रिम एड्स Facebook का जो टैश बूर और थोड़ा सा complicated है या फिर ऐसा बोल सकते हैं कि मैं यूस्टू नहीं हूँ बस यहाँ पर वीडियो जो पोस्ट करती है टीम उनको ही पता रहता है जाला कर अब यहाँ पर मैं बस इंकम देखने आया हूँ यहाँ पर जो लास्ट ट्वेंटीएट डिस का दिख रहा है एक जनवरी से हम देखते हैं आज तक का ठीक है एक जनवरी से आज है पत्चीस दिसंबर ठीक है पत्चीस दिसंबर चौबीश दिसंबर तक का दिखाएगा यहाँ पर अपडेट करते हैं कितना पैसा बना है कि खुल हां साढ़े साथ सो डॉलर तो साथ साथ सो डॉलर भी कम नहीं होते भाई भागले बूते के आगे आपको पता होगा लगोटी ये नापा तो साढ़े साथ सो यहां का अरप्यम बहुत कम है यार इतना तो सीपीसी आता है भाई पॉइंट जिरो देते हैं, calculator में, यहां पर plus 750 डॉलर, ठीक है, अब हम आते हैं, third जो हमारा income source है, Instagram, तो Instagram पर हम branded वीडियो इसी करते हैं, like sponsor से ही हमारी कमाई होती है, और कोई कमाई का source नहीं है, तो इसको हम छोड़ देते हैं, ऐसे, sponsor कभी-कभी मिल दाता है, fourth हमारा YouTube Extra Channel, तो हम आते हैं, YouTube Extra Channel यहां पर चलते हैं, dashboard में देखते हैं, कि Extra Channel से हमने इस साल कितना income किया है, तो यहां पर analytics में जाते हैं, अई, ससुरी का होगे, तो यहां पर हम जाते हैं, और 2023 में देखते हैं, कितना पैसा बना है, तो यहां पर हम देखेंगे, 2023 में 7,123 डॉलर बना है, और यहां में लिख देता हूँ, 7,123, प्लस करके, 7,123, ठीक है, यह हो गया, YouTube Extra Channel, इसके बाद हम आते हैं, YouTube Main Channel, अब YouTube Main Channel पर आते हैं, मैं यहां पर, अभी आप देखोगे, 37 के वीडियो, Extra Channel है, यहां पर हम कैसा content डालते हैं, इस चैनल का जो लॉंग वीडियो है, उसको छोटा-छो point content होता है, और कभी-कभी exclusive वीडियो डाल देता हूँ, जो मुझे लगता है, कि Main Channel पर नहीं, उसकी audience छोटी है, उसको देखने वाले लोग कम है, छोटी मतलब को मेरे कहने का मतलब, उसका size है, audience size है, कम है, कि ज़्यादा लोग interested नहीं होंगे, तो इस Main Channel पर डालके मतलब नह है, और to the point बनाता हूँ, वहाँ पर, तो वहाँ पर मैं इसलिए कभी-कभी बना देता हूँ, usually ज़्यादा तर clips ही होते हैं, चलिए तो अब मैं यहाँ से आपको Main Channel पर लेके चलता हूँ, Main Channel से कितनी income हुई है, major source of revenue हमारा, बहुत बड़ा हमारा number जो यहाँ से आता है, तो इस बार तो दिखाना पड़ेगा भाई कि यह dollar, USD dollar है, like American dollar है, कि जमाइकन dollar है, हो सारे लोग comment करते है, तो यहाँ पर देखो, USD dollar selected है, ठीक है, यहाँ पर देखो, USD dollar selected है, मैं इसको close करता हूँ, यहाँ पर और एक बार और refresh कर देता हूँ, तो आप देखलो, मैं बिल्कुल मैं छूँ रहा हूँ, आ रहा है, 74,226, मैं इसको लिख लिएता हूँ, ठीक है, प्लस 74,226, मैंने बोला न, ही हमारा major source of revenue है, YouTube, next जो हमारा income source है, वो है affiliate, ठीक है, तो अब जैसा कि मैंने बाता है, affiliate हम multiple चीजों को promote करते है, Bluehost, Hostinger, Cloudways, A2 Hosting, इसके लावाद सेम रस को भी promote क तो मैं आपको लेके चलता हूँ, impact पे जहां पे हमें affiliate income दिखती है, तो impact पे चलते हैं, I think यहां पे खोला हुआ है, मैंने हाँ, तो यहां पे हम एक बार refresh करेंगे, ठीक है, तो यह हमारा impact का dashboard है, यहां पर balance कुछ 15 जा दिखा रहा है, जो आने वाला है, यहां पे हम earning history पे जाते हैं, और इस साल का देखते हैं, कितना income हुआ है, यहां पे दिखा रहा है, और यहां पे तीन प्रोडक्स हो रहे है, impact ऐसा platform है, जहां पे अलग प्रोडक्स के आप affiliate बन सकते हो, तो यहां से Bluehost के लिए sign up किया हुआ है, और Inuato जो theme का है, जैसा मैंने मादा है, ताधर रूपीज में है, तो यहां पे ताध 26,900, इसको 27 पकड़ लेते हैं न, इसको रुखा, 26,000, round figure में पकड़ लेते हैं, कट कहां से हुई यार, तो 27,000, जो हमारे theme से जो income हुई है, 27,000 हुई है, ठीक है, और 8,50,000, नहीं, 8,50,000, यह Bluehost से हुआ है, और प्लस इसमें एक और कोई था, ACM रश्य हुआ है, 244, वा, क्या करेंगे इतनी दन्रासिका, 2240, round figure में जोड़ लेते हैं, ठीक है, यह इंडियर रुपीज में, तो इसको अलग लिख लिए है, और यह हमारा dollar में, तो इसको अलग लिख लिख लिए है, अभी end में पुरा sponsor एक साल में हो जाते हैं, तो यह भी मोटा मोटी आप पकड़ सकते हो, अब brand से कितना हम लेते हैं, वो थोड़ा सा B2B हो जाता है, अब directly brands के साथ में शेर करते हैं, अफिर agencies के साथ में शेर करते हैं, ऐसे publicly नहीं बता सकता है, हाला कि अगर आपको idea लगाना है कि एक YouTuber, एक Creator कितरा चार्ज करता है, तो एक हमने वीडियो में उल्लेडी बात किया हुआ है, तो वीडियो आप देख सकते हैं, तो उसका मैं यहाँ पर income नहीं लिख रहा हूँ, अब हम आजाते हैं, next जो हमारा income source है, वो है Referend Earn, ठीक है, तो Referend Earn, जो मैंने बताया है कि हमने इसी साल करना हो गया, और Demet Account के लिए हम ऐसे नहीं बोल सकते किसी को भी, तो इसलिए मैंने वो रोग दिया, इस पर से भी कुछ rules बना रही है, तो फिर देखते है rules हो गएरा, जब आ जाएगा, तब मैं उसको promote करूंगा, तो जब मुझे clarity नहीं थी, तो मैंने promote करना बंद कर दिया तो अभी एक ही मैंने promote किया, वाइसेंस जो मैं देख लेता हूँ, यहाँ पर वाइसेंस पर हम चलते हैं, और refresh करता हूँ, वाइसेंस वाले अगर वीडियो ने अपनी नहीं देखी तो देख सकते हो, अगर आप creator हो, तो आप वहाँ से पैसे बना सकते हो, refer करके, कई लोग refer वाले income को consider ही नहीं करते हैं, बढ़ ठीक है यार, यहाँ पर हम देख सकते हैं, इस साल 3864 डॉलर दिखा रहा है, lifetime total हमने 4100 बनाया है, तो इसको हम डॉलर वाले में यहाँ पर लिख लेते हैं, 3864 कितना होता है, थोड़ा अंग्रेज लोगों को समझा दे, 3874 डॉलर यहाँ पर है, तो यह हमारे डॉलर में इंकम हो गए, और यह हमारे रूपीज में इंकम हो गए, ठीक है, और यह जो last में जो हमारा income source है, stock market का, share market का, तो उसको calculate करना इतना easy नहीं होता है, और मैंने को करता हूँ, और अगर आप लोग पैसे कमाते हो और invest नहीं करते हो, तो आपको करना चाहिए, और मैंने अपनी investing के बारे में भी एक दो वीडियो बना के रखी है, तो आप हो देख सकते हो, नीचे मैं description में link दाल दूँगा, तो चलिए अब इसको calculate कर लेते हैं, डॉलर को प हम अब इसको भी, हम 9 lakh को हम डॉलर में convert करेंगे, ठीक है, तो कितना है 9 lakh, 9 lakh 14, 240, INR 2 USD, ठीक है, कितना हो गया, 10,992, ठीक है, 10,000, almost 11,000 डॉलर हो गया, तो इसको हम add करेंगे, इस डॉलर वाले में, तो plus 10,009, इतना होगा न, yes, confuse बात हो येगा, हम वैसे भी लिख देंगे यहां पर, कि डॉलर ये रूपीज वाला है, तो अब मैं equality button दबा देता हूँ, आप अब इतर जो, एक लाग डॉलर हो गया, 99,586, स्पांसर हो गया मिलाया, तो एक लाग डॉलर तो क्रॉस कर गया, अब चलिए, आम इसको देख सारे income sources तो मैंने नहीं दिखाएं, बट मोटा वोटी तोर पे हमने 83 लाग रूपीज बनाये हैं, तो दोस्तो पड़ाक से इस, खुलासे पर like तो हो जाना चाहिए, 83 लाग दिखाएं, तो कम से कुँछ 1000 लाइक तो हो जाने चाहिए, क्या वोलती है public, और सब्सक्राइब न ही हमें multiple income sources पे नहीं भागना है, देगे मेरा मानना है कि सबसे पहले एक income source create करना चाहिए, एक income source पे focus करना चाहिए, उसके बाद हम उसी industry में, उसी niche में, अलग-अलग verticals पे हम focus कर सकते हैं, और आपके उपर depend करता है कि आप एक साथ में क्या-क्या चीज़े देख सकते हैं, अब मैंने देखो, मेरे साथ जो लोग हैं या फिर मैं कैसे करता हूँ, कि शुरुवात तो मैंने करी थी, अलग-अलग चीज़े करी थी, बहुत सारी चीज़े मैंने ट्राइ करी थी, बढ़ धीरे-धीरे करके, अभी मेरे पास अब team हो गई है, अकेले शुरुवात करी थ बाकी कुछ freelancers लोग हमारे साथ भी काम कर रहे हैं, तो अब थोड़ी सी चीज़े मैनेज हो जाती है, बट इस साल 2024 में हम चाते हैं, at least $1,000,000 को टच करना, देखते हैं, इस साल कर पाते की नहीं, बट टार्गेट हमारा यही है, और साथी साथ मैं चीज़े शेयर करता रह है, और गाइस एक और ज़रूरी बात, यह मत समझेना है कि यह जो मैंने आपको income दिखाई है, यह हमारा profit है, यह profitable revenue है, इसमें बहुत सारे expenses भी होते है, salaries भी देनी होती है, तो ऐसा मत समझेना है कि यारे, फुल पुरा profit पे profit कमा जा रहा है, तो बट हां decent income है, बहुत करना साँगा, देखिए कोई भी चीज अगर मैं आपके साफ शेर कर रहा हूँ, तो इसका मतलब यह नहीं कि मैं, मैं आपको जबरदस्ती कर रहा हूँ कि भाई, तू भी कर, तू भी कर, भाई, तोटनी आपके उपर depend करता है, क्योंकि कहा जाता है कि मान लीजे, एक teacher है, 30 बच्चों को पढ़ाता है, उसमें से एक ही दो बंदे तो टॉप करेंगे, तीनी चार बच्चे टॉप करेंगे, हर कोई टॉप कर ले तो possible नहीं है, तो सब depend करता है कि आपकी मैनत पे, आपके जुनुन पे, आपके जोश पे, आपके जरूरत पे, तो इस साल, 2024 में, आपक सारी चीजे करने वाला हूँ, आप लोगों के लिए, अलग-अलग ही विवेस भी लेके आऊंगा, और साधी साथ ही विवेस ही नहीं, सिर्फ वेडियो ऐसे ऐसे आएंगे ना, कि आप लोग का जो दिमाग है, खुल दाएगा, तो फड़ाक से सब्सक्राइब बटन दबा दीजियाओ, इसी कर साथ मिलते हैं हम अगले घमाकेदार वीडियो में, तब तक के लिए आप जहां भी रहें, मच्चा तेर!